Hello दोस्तों, स्वागत है आपका मकसूद आलम के एक नई video में और आप देख रहे हैं आपका अपने यूट्यूब चैनल AR Maqsood, जिसमें आज मैं आपको दिखलाऊंगा रुमाली वाली यानी miyani wala pajama की cutting स्टेप बाय स्टेप। एक भी स्टेप आप मिस ना करें, video को शुरू से लास्ट तक देखें। इस जो पजामे की हम कटिंग करेंगे इसके चारों पार्ट एक जैसे एक बराबर काटेंगे। चलो आओ चलते हैं कटिंग की ओर।
कपड़ा चेक कर लेते हैं, कपड़ा कितना है। एक बीस कपड़ा लिया हमने, ये बड़े अरस का है। miyani वाले पजामे की हम इसमें कटिंग करेंगे। पहले हम इसका मेजरमेंट समझ लेते हैं। मेजरमेंट किस तरह से है। अड़तीस इंच लंबाई है, पंद्रह इंच मोरी है, चालीस इंच इसके हिप हैं। कपड़े को सीधा करने के लिए कि हमें सीधा स्ट्रेट निशान लगा लेना है। इस निशान से सवा दो इंच नेफे के लिए एक निशान और लगा लेना है। सेम ऐसे इधर भी। अब इन दोनों निशानों को हमें सीधा स्ट्रेट कर लेना है। किनारे पीस से हाफ इंच छोड़कर एक तेरह चौदह इंची तक सीधा निशान लगा लेना है। इस निशान में हम अपनी इंची टेप को रख करके इसकी लंबाई का निशान लगाएंगे। लंबाई है अड़तीस, अड़तीस पे पूरा निशान लगा लेना है। ढाई इंच हम एक्स्ट्रा लगाएंगे तो मोरी फोल्ड होगी अंदर को। सेम ऐसे ही इन निशानों को इस तरफ भी हमें लगा लेना है। इन दोनों निशानों को अब हमें सीधा स्ट्रेट कर लेना है, नीचे वाले को भी। इस निशान में हम इंची टेप रख के हिप हमारा चालीस है, चालीस का जो चौथा होगा दस इंच, चार इंच हम इसमें ऐड करके चौदह इंच पे निशान लगाना है। चौदह इंच पे ही इधर भी हमें निशान लगा लेना है और इन दोनों निशानों को स्ट्रेट खींच लेना है। दो इंच किनारी पीस से हम हटा करके एक निशान लगाना है। मोरी हमारी पंद्रह, पंद्रह का जो आधा होता है वो होता है साढ़े सात इंच। एक इंच एक्स्ट्रा जो दोनों तरफ आधा आधा इंच दबेगा, आधा इंच इधर दबेगा, आधा इंच उधर दबेगा, तभी हमारी पंद्रह मोरी तैयार आएगी। अब इस निशान से और ऊपर के निशान से हमें इंची टेप रख के और यहाँ आसन वाले निशान पे निशान उठा लेना है। इस निशान को हल्के से हमें स्केल पट्टी से सीधा कर लेना है।
हिप हमारा चालीस है, चालीस का चौथा भाग दस इंच, चार इंच यहाँ हम ऐड करेंगे। दस और चार चौदह, चौदह इंच पे हमें निशान लगा लेना है। इन दोनों निशानों को अब हमें सेप स्केल से शेप कर देना है। ऐसे ही इधर सेम शेप कर लेना है, मोहरी के निशान से और थाई के निशान तक। हल्की सी वी मोरी में बना लेनी है इधर भी। इस निशान से हमें किनारे के पीस तक नाप लेना है, कितना है इतना ही सेम ऊपर नाप लेना है। अब इस निशान को और इस निशान को हमें सीधा कर लेना है डब्बे की शक्ल में। ये हमारे miyani wala pajama के निशान लगे हैं, अब हम इसकी कटिंग करेंगे। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये हमारे फ्रंट कट हो गए हैं, इधर से भी हमें कट कर लेना है। हमें अब ये इस कपड़े पे अपने फ्रंट को जमा लेना है और ऐसे ही सेम इसी की तरह इसे भी कट कर लेना है, बिल्कुल एक जैसे एक बराबर। इधर से भी हमें ऐसे ही इसके बिल्कुल एक जैसा ही कट करना है, क्योंकि हम इसके चारों पार्ट एक जैसे ही काटेंगे। एक बार में हमने दो पार्ट काटे, दो अब कट रहे हैं। ये हमारे miyani wala pajama की कटिंग हो गई है। ये हमें लंबाई के कुटके लगा देने हैं। यहाँ से हम मोरी फोल्ड करेंगे, इसमें पॉकेट लगेंगे। अब हम इसके पॉकेट का निशान लगाएंगे। ऊपर से तीन इंच इस निशान से सवा छः इंच पॉकेट का मुंह खोलेंगे। ये हमारी पॉकेट के निशान लग गए। अब हम इसकी miyani कट करेंगे। रुमाली भी कहते हैं हमारे यहाँ, miyani भी कहते हैं, बात एक ही है। हल्के से शेप में miyani कट कर लेनी है। ये हल्की सी चोंच बनी हुई, इसे राउंड कर देनी है गोल। ये देखो हमारी miyani कट हो गई। ये देखो दोस्तों, अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो आपको कैसे लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं।